तो जैसा कि हम बात कर रहे थे तीन ग्रहों की युति के बारे में, इस वीडियो में जानेंगे अगर शनि, चंद्रमा और बुध की युति आपके चार्ट में किसी भी भाव में बन रही हो तो इस युति के कैसे प्रभाव और परिणाम आप लोगों के सामने आ सकते हैं। देखिए, शनि, चंद्रमा और बुध की युति एक बेहद खास युति है। यहाँ पर चंद्रमा है वो दो अपने मेलेफिक प्लेनेट या दो अपने इनेमे प्लैनेट्स के साथ है। ऐसे में चंद्रमा पर सबसे ज़्यादा यहाँ नेगेटिव प्रभाव भी पड़ेगा। तो क्या चंद्रमा इन दोनों के मध्य स्थित है डिग्री वाइज, ये आपको देखना पड़ेगा। साथ ही साथ देखिए यहाँ पर शनि है तो शनि हमेशा लिमिटेशंस, हमेशा बाउंड्री लगा देता है, हमेशा एक बाध्यता रहती है या हमेशा एक पाबंदी सी रहती है। ऐसे में यहाँ पर आपको चंद्रमा और बुध से रिलेटेड कार्य करने में काफ़ी दिक्कतें हो सकती हैं, इवन बहुत ज़्यादा डिले हो सकता है। ऐसे में आपकी जो मेमोरी है वो कम हो सकती है, आप खुलकर सामने आने में बहुत ज़्यादा संकोच करेंगे, आप बहुत ही शर्मीले स्वभाव के हो सकते हैं, साई हो सकते हैं, या फिर आप बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस्ड महसूस कर सकते हैं। तो यहाँ पे चंद्रमा पर सबसे ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा और बुध से रिलेटेड क्रियाकलाप करने में आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। तो ऐसे जातक की जो कैलकुलेशन पावर है, जो चीज़ों को याद करने की क्षमता है या अपने टैलेंट को बाहर लाने की जो क्षमता है वो उसमें नहीं रहती है, या उसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही लेट होता है जातक में। ऐसे में जातक अपने करियर में एक बहुत ही सीरियस इश्यू फेस करता है। साथ ही साथ जातक अपने खुद के जो पर्सनल जो उसकी क्वालिटीज़ हैं उनको खुलकर सामने नहीं ला पाता। तो वास्तव में जातक किसी भी क्षेत्र में बेटर परफॉर्म नहीं कर पाता। ऐसे जातक के पास धन की काफ़ी कमी हो सकती है, जातक की जो हार्डवर्क है वो व्यर्थ जाती है, क्योंकि जातक अपनी वास्तविक जो क्षमताएं हैं उनको उपयोग में नहीं ला पाता। तो आपको फिर काफ़ी ज़्यादा परेशानी आएगी किसी भी काम को करने में। साथ ही साथ इनका जो डिसीजन लेने का तरीका है या जो निर्णय लेने का तरीका है काफ़ी डिले हो सकता है, इस वजह से बहुत ज़्यादा लॉस आपको उठाना पड़ सकता है। साथ ही साथ आपका कोई भी जो काम है या आपकी लाइफ में कोई भी जो इवेंट होना वो समय पर नहीं होगा, ऐसे में आपको काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा। साथ ही प्रोफेशन वाइज ये जो स्थिति है, आप जब काम करते हैं या किसी भी प्रोफेशन में मान लीजिए आप हैं, वहाँ पर आप थोड़ा सा काम करते हुए ही तनाव का सामना करने लगेंगे या मानसिक क्षमता आपकी कम हो जाएगी। तो यहाँ वास्तव में शनि के साथ जब भी ऐसी स्थिति है, चंद्रमा और बुध साथ हैं, तो बुध का मजबूत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बुध अगर मजबूत नहीं होगा तो निश्चित रूप से आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। अब वैसे अगर देखा जाए तो शनि का मित्र है बुध, तो लेकिन यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्टेबिलिटी मिलती है बुध से रिलेटेड क्वालिटीज़ को लेकर। बट क्योंकि चंद्रमा साथ है, चंद्रमा साथ होने की वजह से जिस प्रकार से आप सोच लेते हैं, जिस प्रकार से विचार कर लेते हैं, लेकिन आप क्योंकि चंद्रमा आपका बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में आ जाता है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है, ऐसे में आप अपनी क्वालिटीज़ को या अपनी बात जो आपने सोची है उसको खुलकर सामने नहीं ला पाते, तो एक बहुत ही ज़्यादा खराब स्थिति ये हम बोल सकते हैं। इसके अलावा जातक को ऐसी कंडीशन में ज्योतिष या आध्यात्म का बहुत अच्छा नॉलेज हो सकता है।
जातक को मेडिटेशन करने से काफ़ी फायदा हो सकता है लाइफ में। साथ ही उसको बुध से रिलेटेड कार्य क्षेत्र में काम करने या चंद्रमा से रिलेटेड कार्य क्षेत्र में काम करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आएगी। नो डाउट ऐसे जातक लेटर एज में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल भी हो सकते हैं क्योंकि इनका माइंड बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं होगा, बट वास्तव में ये अपनी काबिलियत को या अपने इंटेलिजेंस को बहुत धीरे-धीरे यूज कर पाएंगे और, और धीरे-धीरे ही डेवलप कर पाएंगे। तो ये थोड़ा सा इश्यू आपको रह सकता है इस कंजक्शन की वजह से। अब तीन ग्रहों की युति है, तीन ग्रहों की युति में अगर थोड़ा सा भी प्लेनेट का जो प्रभाव है एक दूसरे पर पड़ रहा हो किसी भी प्रकार से, चाहे कोई प्लेनेट बहुत स्ट्रांग हो चाहे कोई प्लेनेट बहुत वीक हो, तो उसका बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है उस पर्टिकुलर भाव पे जिसमें ये कंजक्शन आपके बन रहा है। और तीन ग्रहों की युति होने की वजह से उस भाव पर बहुत ही गहरा इम्पैक्ट पड़ता है। हो सकता है कोई भी ग्रह उस भाव का इनमें से स्वामी भी हो। तो अब आपको देखना पड़ेगा आपके चार्ट में कौन से भाव में इन ग्रहों की युति हो रही है और उस भाव का जो स्वामी है वो कौन है और उसका रिलेशन इन तीनों के साथ कैसा है। अगर रिलेशन अच्छा है तो कुछ हद तक आप पॉजिटिव भी फील करेंगे कुछ मामलों में, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर आपको डिले होगा कार्यों में या आप खुलकर सामने नहीं आ पाएंगे। ऐसे में बहुत ज़्यादा झिझक उत्पन्न होती है जब भी हम कोई काम करते हैं या बहुत ज़्यादा डिप्रेशन या एंग्जाइटी की तरफ चले जाते हैं। तो ऐसे में आपको वो कार्य जो आप अपनी बौद्धिक क्षमता का इस्तेमाल करते हुए करते हैं, चाहे आपकी कैलकुलेटिव पावर है, चाहे आपकी जो स्पीकिंग एबिलिटी है वो है, और आपकी भाषण देने की क्षमता, आपकी वाद विवाद करने की क्षमता, वो काफ़ी कम हो सकती है। इसी प्रकार से जातक बहुत ही कम बोलने वाला हो सकता है, इवन जब बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होगी तभी ऐसे जातक बोलते हैं या अपने विचार सामने लेकर आते हैं। तो एक कुंठा वाली स्थिति भी इस वजह से उत्पन्न हो सकती है। लेकिन मेन बात है आपका जो एजुकेशनल करियर है वो भी इस कंजक्शन की वजह से काफ़ी प्रभावित होता है, क्योंकि आप जल्दी सीख नहीं पाते, आप चीज़ों को ग्रेस्प नहीं कर पाते या आप चीज़ों को मेमोराइज नहीं कर पाते, याद नहीं रख पाते, तो आपको बार-बार पढ़ना पड़ेगा या सीखने के लिए प्रयत्न करना पड़ेगा। तो आप कोई भी ऐसी स्थिति जहां पर आप किसी विषय को बार-बार सीखने के लिए ट्राई कर रहे हैं या याद रखने के लिए ट्राई कर रहे हैं, वहाँ काफ़ी समय लग जाएगा आपका। इससे आपका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है, जो आपका एकेडमिक कैरियर है, उस पर बहुत गहरा असर पड़ सकता है। तो ऐसे में बहुत ही लेट आप जाकर सीखेंगे चीज़ों को। तो ऐसे में सीखने वगैरह में या कोई भी चीज़ को याद रखने में या कोई भी जो आपकी इमेजिनेशन स्किल है उसको यूज़ करने में काफ़ी दिक्कतें आपको आती हैं।